आपकी अचीवमेंट में ज़रूरी नहीं है आप कोई पोजीशन होल्डर हो, ज़रूरी नहीं है आपके पास वो प्रॉपर सर्टिफिकेट ही हो। आपने अगर अपने स्कूल लेवल पे किसी भी एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ में, करिकुलर एक्टिविटीज़ में पार्टिसिपेट भी किया है तो आप वो सब चीज़ें इसमें लिख सकते हो। हाँ, इससे फिर क्वेश्चन बनते हैं। वो बस कुछ पॉइंट्स बताने वाला हूँ भाई, इनको हद से ज़्यादा पॉजिटिव पॉइंट्स मिलेंगे, ये याद रखना।
अब ये
केंद्रीय विद्यालय में स्काउट एंड गाइड हर एक स्कूल में है, लेकिन स्काउट एंड गाइड को केंद्रीय विद्यालय में प्राइमरी क्लास में बोलते हैं कब्स एंड बुलबुल।
हेलो भाई, कब
कैसे हो आप सभी? होपफुली बहुत बढ़िया हो गए। और आज हमारी वीडियो नंबर है थ्री। इसमें आज हम बात करने वाले हैं स्पेशल उन बच्चों के बारे में जिनके पास कोई अचीवमेंट ही नहीं है। मतलब अचीवमेंट अगर हमारे पास कुछ है ही नहीं तो क्या बताएं। प्लस वो बच्चे जिनके पास एक जैसी अचीवमेंट एक से ज़्यादा है, जैसे कोई बेस्ट एथलीट बन गया चार बार, ठीक है, कोई अपने स्कूल में कुछ ज़्यादा बड़ा नहीं किया उसने, केवल पार्टिसिपेंट रहा है, किसी के पास पार्टिसिपेशन है पर सर्टिफिकेट नहीं है, कोई पोजीशन होल्डर है बट उसके पास भी सर्टिफिकेट नहीं है। तो ऐसे बच्चे या वो कैंडिडेट्स जिनको अचीवमेंट्स वाले पोर्शन में प्रॉब्लम आ रही है, क्योंकि हमारे जो बायोडाटा फॉर्म जाएगा अंदर इंटरव्यू पैनल के सामने, उसमें स्पेशली एक पार्ट होता है अचीवमेंट्स, तो हमें उसमें एक दो तीन अपनी अचीवमेंट फिल करनी होती है। अब पहले मैं बता देता हूँ मैंने अपनी क्या अचीवमेंट्स फिल की थी उस टाइम पे। जब मैं स्कूल में था ट्वेल्थ में, तो I was the house captain of Kurukshetra house. तो उसके अलावा एक मैंने ये भी बताया था कि got my N C C C certificate with A grade. तो ये दो पॉइंट्स मेरे लिए काफ़ी बढ़िया हो गए थे। प्लस आपके जो बायोडाटा से क्वेश्चन बनते हैं वो सबसे ज़्यादा आपके अचीवमेंट्स वाले पार्ट से बनते हैं। तो अब मेरे से क्या बने थे, मेरे से उन्होंने सीधा सीधा क्वेश्चन पूछा था कि अच्छा सैनिक स्कूल से पढ़े हो आप, ठीक है, तो मुझे लीडरशिप क्वालिटीज़ बता दीजिए तीन चार। तो ऐसे टाइम पर उनको एक्सप्लेन नहीं करना होता, लीडरशिप क्वालिटी के अंदर तीन चार चीज़ें बतानी होती है, बस अपना मेन मेन बता दो। तो फिर मैंने क्या कहा था, जैसे हम सैनिक स्कूल में कुछ चीज़ें याद करते थे ऑफिसर लाइक क्वालिटीज़, तो सेल्फ डिसिप्लिन ऐसे एक्सप्लेन नहीं करनी है, पॉइंट टू पॉइंट बताइए। Self discipline, have charming personality, respect his subordinates या कलीग, गुड कम्युनिकेशन स्किल्स, इस तरीके से आप चार पांच पॉइंट जो भी आपके अपनी बातें हो सकती हो वो आप बता सकते हो। और मैंने एनसीसी का सी सर्टिफिकेट था विद ए ग्रेड। फिर एनसीसी जिनके पास है उनके बारे में अब थोड़ा सा अलग से बात करेंगे। सबसे पहले अब आ जाइए वो बच्चे जिनके पास कोई भी ऐसी अचीवमेंट है ही नहीं, तो वो क्या लिखे अपने अचीवमेंट पार्ट में। देखो मैं आपको एक दो चीज़ें बता देता हूँ। आपकी अचीवमेंट में ज़रूरी नहीं है आप कोई पोजीशन होल्डर हो, ज़रूरी नहीं है आपके पास वो प्रॉपर सर्टिफिकेट ही हो।
आपने अगर अपने स्कूल लेवल पे किसी भी एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ में, करिकुलर एक्टिविटीज़ में पार्टिसिपेट भी किया है तो आप वो सब चीज़ें इसमें लिख सकते हो। हाँ, इससे फिर क्रॉस क्वेश्चन बनते हैं, वो बस आंसर करने के लिए रेडी रहना, ठीक है जी। जैसे आप कुछ ऐसी चीज़ें लिख सकते हो क्योंकि हम सबने कहीं ना कहीं पार्टिसिपेट किया होगा अपने स्कूल में एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ में, चाहे प्रेयर्स में, स्किट में, किसी भी गीत संगीत में, चाहे बैक स्टेज ही क्यों ना हो, पर किया जरूर होगा। तो आप ये सारी चीज़ें लिख सकते हो। Participated in extra curricular, curricular activities during my school days, एक पॉइंट सब लिख सकते हैं। दूसरा है, अगर और कुछ भी नहीं है ना भाई, तो एक ये लाइन भी लिख दोगे तो भी भला हो जाएगा, पास्ड या फिर clear, cleared KVS written cut off in my first attempt. अपने आप में ये भी हमारे लिए बहुत बड़ी अचीवमेंट है, ठीक है जी। तो दो अचीवमेंट तो हम कोई भी बच्चा लिख सकता है। अब आगे आइए, कोई भी प्राइज या अवार्ड अगर हमें एक से ज़्यादा बार मिला है तो उसको कैसे लिखना है। अब वो बच्चे हैं जिनको कुछ ना कुछ मिला है, फिर वो भी आएंगे कि किन किन चीज़ों को हम, जैसे कुछों के पास एनसीसी का या एनएसएस का सर्टिफिकेट होता है, या उन्होंने कोई छोटा मोटा कैंप किया होता है, बस कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं होती, दो तीन दिन का कोई सेमिनार किया होता है, कैंप किया होता है, कोई सोशल एक्टिविटी की होगी, उनके लिए भी आपको पर्टिकुलर राइट वर्ड्स बताऊंगा मैं कि वो लिख, उनके लिए उनको लिखना कैसे है या किन किन चीज़ों को आप ढंग से लिख सकते हो तो अच्छे से प्रेजेंट हो जाएंगे वहाँ पे। कोई भी प्राइज अगर अवार्ड हमें एक से ज़्यादा बार मिला है, जैसे कोई बेस्ट एथलीट बन गया अपने स्कूल में, टेंथ में भी बन गया, इलेवंथ में भी और ट्वेल्थ में भी, तीन साल बन गया, एक बार में सीधा वो डायरेक्ट ये बोल सकता है कि I was the best athlete in my school days, एक बार में लिखो, खत्म करो इसको। या फिर फोर टाइम्स, मतलब फोर टाइम्स लिख के या थ्री टाइम्स लिख के, टाइम्स लिख के उस चीज़ को ख़त्म कर दो। आपने कहीं अपने स्टेट को, डिस्ट्रिक्ट को, स्कूल को रिप्रेजेंट किया है तो वो आप बोल सकते हो प्लेड या represented my school in so and so activities four times, three time, two times, क्योंकि ये दो तीन चीज़ें मेरे ध्यान में आई हैं बहुत सारे बच्चों की, तो वो हम थोड़ा सा देख ले भाई, थोड़ा जुकाम हो रखा है, देख लेना आप लोग। अब ये कुछ पॉइंट्स बताने वाला हूँ भाई, इनको हद से ज़्यादा पॉजिटिव पॉइंट्स मिलेंगे, ये याद रखना। NCC, NSS, scout and guide, अगर इनमें आपने जितना ज़्यादा पार्टिसिपेट किया होगा उतना ज़्यादा आपके लिए एज मिलेगा, आपको एक पॉजिटिव इंपैक्ट आप क्रिएट करोगे, बाकायदा उससे क्रॉस क्वेश्चन होंगे, वो आपको आंसर करने पड़ेंगे, बट अगर आपने पार्टिसिपेट किया तो आप वो सब आंसर कर दोगे तो वो चीज़ें आपके लिए फिर ईजी हो जाएंगी। उसके अलावा आपको origami, art and craft, things we make and do, मतलब इस टाइप की चीज़ें, ठीक है ना, वर्क एक्सपीरियंस, इन चीज़ों से रिलेटेड अगर कोई सेमिनार, कोई काम या कुछ एक्सपर्टीज हासिल है तो आपको उसमें भी एक पॉजिटिव एज मिलने वाला है। ये बहुत पॉजिटिव चीज़ें हैं।
आपने स्कूल टाइम में किसी साइंस सेमिनार में, किसी स्किट में, सिंगिंग कंपटीशन कंपटीशन में, किसी भी ऐसी चीज़ में अगर पार्टिसिपेट किया और आप बहुत रेगुलर पार्टिसिपेंट रहे हो या कभी पार्टिसिपेट किया और उस टाइम पे विनर हो गए, तो ये भी आपको अपने आप में बहुत ज़्यादा पॉजिटिव इंपैक्ट डालने वाला है। फिर आता है आपने किसी सोशल एक्टिविटीज में किसी तरह से पार्टिसिपेट किया है, या फिर कुछ ऐसे बच्चे होते हैं जिन्होंने किसी सेवा, मतलब ऐसे नहीं कहते सर हमने फ्री में बच्चों को पढ़ाया घर पे, कुछ ऐसे इस तरह से लगा लो जो सेवा बस्ती है, गरीब बच्चे हैं, उनको हमने एक महीना, दो महीना, तीन महीने फ्री में पढ़ाया है सर, केवल उन्हीं को पढ़ाने का एक्सपीरियंस है, इसका कोई एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट नहीं होता, इसका कोई आपके पास प्रूफ भी नहीं होगा, लेकिन आपने पढ़ाया है। ऐसा अगर ट्यूशन का या पढ़ाने का आपने काम किया है, फ्री में कोई सेवा का काम किया है, तो आप इसको लिख सकते हो और इसको बाकायदा बताइए, क्योंकि ये होते हैं सेवा सेवा केंद्रों के द्वारा काम, या आपने खुद से किया है। ऐसे जहां पर आप अकेले पढ़ाते हो और सेवा का काम करते हो, इनको बोलते हैं एकल विद्यालय। एक टेक्निकल टर्म आप यूज कर सकते हो, सर एकल विद्यालय को चलाया मैंने, कि जहां पर मैं अकेला टीचर होता था और बाकी बच्चे होते थे। इसके अलावा ट्रिपल सी सर्टिफिकेट अगर आप लोगों के पास है तो बहुत सारे बच्चों के पास मिलेगा ट्रिपल सी सर्टिफिकेट, इसको आप लगाइए, इसको आप अचीवमेंट्स में लिखिए, प्लस आपसे फिर वो क्वेश्चन पूछेगा कि how will you use your ICT या फिर triple C certificate knowledge in your classroom activities. तो आप बताइए ना कि सर मैं आईसीटी का यूज करते हुए बच्चों की ज़्यादा से ज़्यादा सेंसेज का इन्वॉल्वमेंट क्लासरूम एक्टिविटीज़ में या फिर उनकी टीचिंग लर्निंग प्रोसेस में लेकर आऊँगा, जिससे उनकी लर्निंग प्रोसेस और ज़्यादा एनरिच होगा, मीनिंगफुल लर्निंग होगी, बच्चों को एक लंबे टाइम तक चीज़ें याद रहेंगी। फिर आता है स्काउट एंड गाइड। ये ध्यान रखना भाई, केंद्रीय विद्यालय में स्काउट एंड गाइड हर एक स्कूल में है, लेकिन स्काउट एंड गाइड को केंद्रीय विद्यालय में प्राइमरी क्लास में बोलते हैं कब्स एंड बुलबुल। कब्स होते हैं बॉयज, बुलबुल होती हैं गर्ल्स। ऐसे जब सेकेंडरी में चले जाते हैं सिक्स सेवन्थ से ऊपर, सिक्स सेवन्थ या उससे ऊपर, वो हो जाते हैं फिर स्काउट एंड गाइड। और उनको जो करता है जो टीचर, वो हो जाता है कब मास्टर, ठीक है, या फिर उधर स्काउट मास्टर। ये थोड़ा सा ध्यान रखना। तो ये हमारा अचीवमेंट वाला पार्ट है। अब पता चल गया अभी आप किस कैटेगरी में आओगे, तो अब Comment section में ये जरूर लिखना कि आप अपने अचीवमेंट पार्ट में क्या लिखोगे, ताकि अगर उसमें कोई भी करेक्शन की जरूरत हुई तो मैं आपको वो लिख के तुरंत बता दूंगा, ठीक है। तो बताना भैया वीडियो कैसी लगी। हमारी तरफ से एक छोटी सी इनिशिएटिव है, आपको डेली एक ऐसी वीडियो मिल जाया करेगी। और आपके भी जो क्वेश्चन हो आप Comment section में ज़रूर लिखिए, क्योंकि दो चार दिन की मेहनत है। अगर हम इस जर्नी में किसी भी तरह से आपके साथ शामिल हो पाए तो भैया हमारा भी सौभाग्य है, और कल को आपके भी जीवन में आप पीछे मुड़ के देखोगे तो ये टाइम आपके लिए सबसे गोल्डन फेज होगा कि इस टाइम हम कैसे मेहनत करते थे साथ में मिलके, ठीक है। ऑल द बेस्ट, बहुत बहुत शुभकामनाएं। भारत माता की जय, जय श्री राम।